Hello friends, welcome to my channel. मैं हूँ Ranjana और आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी एक बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी डिश। तो मैं आज बनाने वाली हूँ बथुआ का पराठा। सर्दियों के मौसम में बथुआ का साग ईज़िली मार्केट में अवेलेबल होता है तो इसे खुद के डाइट में और बच्चों के डाइट में ज़रूर दीजिए, ये काफ़ी हेल्दी होता है। तो फ्रेंड्स, इसी बथुए के साग से हम बनाएँगे एक बहुत ही टेस्टी और Healthy Paratha. अगर आपको वीडियो पसंद आए, रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो देखते हैं हमें बथुए का पराठा बनाने के लिए क्या क्या चाहिए। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े कटोरी आटा लिया हुआ है, लगभग 200 ग्राम आटा है यहाँ पे। 100 ग्राम्स मैंने यहाँ पे बथुआ का साग बहुत ही अच्छे से धो के साफ़ करके बारीक चॉप करके ले लिया है। तो आप साग को पहले अच्छे से धो लीजिए, फिर इसे चॉप कर लीजिए बारीक बारीक। तो ये देखिए, ये बथुआ का साग है चॉप किया हुआ। मैंने यहाँ पे एक गाजर कद्दूकस करके लिया हुआ है। गाजर के साथ बथुए का साग का टेस्ट बहुत ही अच्छा से बैलेंस होता है और काफ़ी टेस्टी बनता है ये पराठा। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। यहाँ पे आटा गूँथने के लिए मैंने लिया है दूध, हम पानी यूज़ नहीं करेंगे, दूध से आटे को लगाएँगे। तो अब हम चलिए बनाना शुरू करते हैं बथुए के साग का पराठा। तो सबसे पहले हम आटे में मिला देंगे बथुए के साग को। ये देखिए, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टेस्ट होता है बथुए का, तो हमने इसीलिए यहाँ पे लिया है कद्दूकस करके एक गाजर। गाजर के साथ इसका टेस्ट बहुत ही अच्छे से बैलेंस हो जाता है और काफ़ी टेस्टी बनता है ये। तो बथुए के साग को मिला लेंगे आटे में, फिर गाजर घिसा हुआ मिला लेंगे आटे में। नमक डाल लीजिए आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, कम या ज़्यादा। मिला लीजिए अच्छे से आटे में दोनों को। ये देखिए, ऐसे मिला लीजिए। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के आटे को अच्छे से गूँथेंगे। तो थोड़ा सा दूध डाल लिया मैंने यहाँ पे। तो इस तरह से आप थोड़ा थोड़ा दूध डाल के आटे को अच्छे से, जैसे मुलायम रोटी के लिए हम आटा तैयार करते हैं, उस तरह से आप इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल के उसी तरह से आटा तैयार कर लीजिए। तो हम गूँथ लेंगे इसे अच्छे से सॉफ्ट। तो अब यहाँ पे आप देखिए आटा हमारा तैयार हो गया है पराठे के लिए। ये बहुत ही सॉफ्ट आटा है, हमने इसे दूध से तैयार किया है तो ये काफ़ी सॉफ्ट आटा होता है और पराठे भी इसके बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही टेस्टी और मुलायम बनते हैं। तो अब हम इसी आटे का पराठा तैयार करेंगे बेल के। तो चलिए पराठा बनाते हैं हम। तो अब हम पराठे को बेल के तैयार करेंगे। तो इसके लिए आप आटे का एक लोई ले लें और इसे किसी भी शेप में आप चाहें तो तिकोना पराठा या फिर स्क्वायर शेप में पराठा बना सकती हैं। मैं यहाँ पे गोल पराठा बनाऊंगी। तो इस तरह से मैंने यहाँ पे सिंपल गोल पराठा बना के तैयार कर लिया है। ये देखिए, इस तरह से आप चाहें तो लेयर वाले पराठे भी इस आटे से बना सकते हैं। तो ये हमारा पराठा बेल के तैयार हो गया है। अब हमने गैस पे एक तवा रख दिया है, गरम कर लिया है इसे। पराठे को डाल देंगे तवे पे और मीडियम फ्लेम पे, गैस के मीडियम फ्लेम पे हमें इसे सेक लेना है। तो जब एक तरफ से पराठा सिक जाए इसे पलट लें।
तो यहाँ पे पराठे को मैंने पलट लिया है। इसी तरह से उलट पलट के आप इसे सेक लें और यहाँ पे आप इसमें ऑयल लगा लें। कोई भी कुकिंग ऑयल जिससे आप पराठा बनाती हूँ, आप इसे सेक लीजिए या चाहे तो इसमें यहाँ पे आप देसी घी लगा के इसे सेक सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयलिंग करके इसे दबा के अच्छी तरह से गोल्डन पिंक होने तक सेक लिया है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा पराठा बनके तैयार हो गया है। अब इसे निकाल लेंगे हम। तो ये पराठा बिल्कुल बनके तैयार हुआ है। इसी तरह से हम बाकी के पराठों को सेक लेंगे। कि देखिए हमने बाकी के पराठे भी इसी तरह से सेक लिए हैं और बहुत ही आसानी से पराठे बन जाते हैं। तो आप यहाँ पे देखिए हमारा बथुआ का पराठा बनके बिल्कुल तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी होता है। सर्दियों के मौसम में ब्रेकफास्ट के लिए आप बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। इसे आप अचार, चटनी या सॉस के साथ सर्व करिए, बहुत ही पसंद आएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हो, रेसिपी पसंद आए हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिए।